दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर मुशारफ हुसायन और आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि सर्जरी के बाद आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए तो बात कर लेते हैं कि सर्जरी के बाद आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जिससे आप आने वाले खत्रे को या complications को टाल सकते हैं लिकी surgery के बाद जब आप shift हो जाते हैं ward के अंदर तो कई सारे changes होते हैं आपके शरीर के अंदर जो बेहोशी की दवाई के कारण होते हैं अभी बेहोशी की दवाई का असर दीरे दीरे जाता है और जब दीरे दीरे बेहोशी की दवाई का असर काम होने लगता है तो आपको कई बार दर्द भी महसूस होता है जिस जगह पे आपकी surgery होई है यहाँ देक कई बार आपका पिशाब भी रुख जाता है आपको urination का sense नहीं आता है हाला कि आपको catheter लगा दिया जाता है जिससे urine bag में urine इखटा होता रहता है लेकिन कई बार कुछ मरीजों में 24-48 घंटे तक भी उनको urine sensation नहीं आता है तो अगर ऐसा होता है तो आप अपने डॉक्टर से जरूर बताएंगे पर उसमें गबराने की बात नहीं होती है ये ठीक हो जाता है समय के साथ साथ उसके अलावा आप अभी अस्पताल में इस्टे करते हैं तो यहां तक देखी कोई दिक्कत होती नहीं है क्योंकि आप पर नर्स भी है वहां पर डॉक्टर भी है जो आपकी देखबाल करते हैं और अगर कुछी तरह का भी कुई कंप्लेन आपकी दरफ से होती है या उनको किसी तरह का कुछ साइन मिलता है तो वो उसको टेक्केर करते हैं और इपिडेटली करेक्टिव एक्शन ले लेते हैं आपके ड्रेसिंग वगरा चेंज की जाती है यहां तक तो सब कुछ ठीक है जब आप अस्पटाल में होते हैं लेकिन जब अस्पटाल से आपकी छुट्टी हो जाती है तब यहां से एक रिस्क का खत्रा बढ़ जाता है क्योंकि अब आप एक ऐसे एरिया को छोड़के चले गएं जहां पे आपकी देखबाल करने वाले लोग थे क्लिनिकल एक्सपर्ट लोग थे जिनको अच्छे कासी जानकारी है सारी चीज हो की लेकिन आपके घर में जाके यह चीज़े लिमिटेड हो जाती है किसी एक्सपर्ट नर्ड्स या डॉक्टर से ही कराएं कुछ से ॡ्रेसिंग करने की कोशिश ना करें क्योंकि सबसे बड़ा खतरा उसमें यहीं पे यह होता है कि आपकी ॡ्रेसिंग में अगर इंफेक्षyन हो जाता है तो आपके wound में infection हो जाता है जिसे healing आपकी बहुत जादा delay हो जाती है और कई बार body में भी infection फैलने का खत्रा बढ़ जाता है तो ये आपको धियान रखना है सबसे जरूरी बात ये होती है दूसरी बात ही होती है कि आप बहुत जादा strain ना करें क्योंकि जब भी आपके surgery के बाद अंदर और बाहर दूनों तरफ stitches लगे होते हैं अगर आप बहुत जादा strain करते हैं आपको खासी बहुत जादा आती है तो आपके stitches के lose होने की chances या रप्चर होने की chances पढ़ जाते हैं तो ये भी आपको धियान रखना चाहिए आपको constipation ना हो इसलिए आपको डॉक्टर की बताईवी दवाई हमेशा लेनी चाहिए वो आपको जरूर सफ्ट आवेक जैसी दवाईयां इस तरह की दवाईयां सर्जिरी के बाद देते हैं जिससे आपको motion clear हो जाए उसके अलाव अगर आपको बुखार आजाता है आपको fever आजाता है तो इसको कभी भी इग्नोर ना करें क्योंकि fever पहला sign होता है किसी भी infection के लिए और ये खत्रे की गंटी होता है अगर आपको fever आजाता है किसी भी surgical procedure के बाद ये पान लिया जाए कि आपको 100% कोई secondary infection हो गय और उनका सलाम इश्वरा लें और उनसे जाके मिलें so that corrective action लिये जा सकें कुछ antibiotics आपको दे दिये जाते हैं जिससे infection settle हो जाता है और कई बार काफी दिन लगते हैं इसकी अगली बात जो आपको note करने वाली है कि जब भी आपका dressing होता है देखे कि वहापे कुछ discharge तो नहीं हलका फलका serious discharge निकलता है उसमें घबराने की बात नहीं है लेकिन अगर कुछ पस जैसा discharge आपको देखने लगे तो इसको भी ignore नहीं करना चाहिए इसका मतलब भी यह होता है कि wound side पे infection हो गया है जो अच्छी बात नहीं है अगर आपको अब्डोमेन ले जापके हैं पर surgery हुई है और आपका पेड़ बहुत जादा प्छूलने लगता है आपको दर्द भी हो रहा है और आपको motion भी पास नहीं हो रहा है तो यह भी एक alarm होता है कई बार मरीज के आथ में बंद लगने का तो अगर ऐसा होता है तो इ पार भी कटा है तो वो discomfort रहेगा उसको आप ऐसा जादा चिंता करने की जुरूत नहीं दीरे दीरे आपको चीज़े सेटल हो जाएंगी के बार आपको drain pipe भी लगाया जाता है उसमें drain भी आएगा आपके साथ दिन में वो ठीक हो जाता है आपको इस्ट्रेचिस भी निकल ज करते हैं उसके लावा कुछ surgical यानि इस surgical procedure specific चीज़े होती है वो depend करता है कि आपके कि किस side की surgery है पेट की सरजरी है, अपेंडिक्स की सरजरी है, गॉल बेडर की सरजरी है, हाट की सरजरी है, नीज की सरजरी है, हड़ी की सरजरी है उसमें डिपेंड करती हैं बहुत सारे सिंटम्स, बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी एक्सरसाइजें तो उसमें आपका जो doctorate discharge advice आपको लिखा है उसको follow करें उसको ignore ना करें जब आपको follow up के लिए बलाया है तब जरूर जाएं और कोई भी आपको ऐसा lection दिखे जो नहीं आपको होना चाहिए जो आपको परिशान करता है तो जरूर अपने care provider को और doctor को inform करें तो मुझे उमीद है दोस्तों आपने इस वीडियो से जरूर कुछ सीखा होगा अगर वाकई आपने इस वीडियो से कुछ सीखा तो उसको like जरूर कर लेना जादा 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 लोगों को share करें widely so that अधिक साधिक लोगों को उसका फाइदा मिले और अगर आप चैनल पे पह आप